दोस्तों, एक समय में हमारी दुनिया में डाइनासोर का राज था, वे चलते थे जहां हम चल रहे हैं, इसी हवा में सांस ली, इसी धर्ती पर लड़ाईयां लड़ी दैत्याकार, बड़ी विचित्र डाइनोसौर ने करीब 14 करोड सालों तक इस धर्ती पर राज किया, डाइन डाइनोसौर की कई हजार प्रजातियां थी, इन में से कुछ शाकाहारी थे, कुछ मासाहारी तो कुछ और बहुत ही शांत स्वभाव के थे, वहीं कुछ डाइनोसौर बहुत ही हिंसक और खतरनाक थे, ये उस समय के सबसे सफल जीव थे, लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या आखिर वह कौन सी घटना थी, जिसमें इनका नामों निशान ही मिटा दिया, इसे जानने के लिए हमें करोडों साल पीछे जाना होगा, और डाइनासौर के उस अंतिम दिन को करीब से देखना होगा, तो आये चलते हैं, आज से 65 मिलियन साल, यानी की 6 करोड 50 लाख साल हवाएं, और चारों तरफ डाइनोसौर के चिल्लाने चिंगाडने की आवाजें, जब ये सारी डाइनोसौर प्रजाती बड़े ही आराम से धर्ती पर अपना जीवन बिता रही थे, तब 10 करोड साल पहले ही इनकी किस्मत लिखी जा चुकी थी, 10 करोड साल पहले एक छोटा एस्टेरोइड का टुकडा जो कही दूर अंतरिक्ष से आ रहा था, प्रित्वी से लगभग 20 करोड मील दूर मंगल और ब्रहस्पती के बीच बने, क्षुद्र ग्रह बेल्ट में घूम रहे एक बड़े एस्टेरोइड से जा टकराता है, इस ट एस्टेरोइड प्रित्वी से 3,84,000 किलो मीटर की दूरी पर था, तब धर्ती से शायद डायनाशोर का अंतर न होता, यदि एस्टेरोइड प्रित्वी के उपग्रह चांट से टकराता, लेकिन नियती को कुछ और ही मनजूर था, इसलिए यह बड़ा एस्टेरोइड के बहुत नजदीक बीच से गुजर गया, चालीस किलो मीटर के व्यासवाला दो ट्रिलियन मैट्रिक टन का ये एस्टेरोइड प्रती एक सेकंड के साथ साथ धर्ती के करीब बढ़ता जा रहा था, जब प्रित्वी के वातावरण के संपर्क में आया, तो इसकी रफतार ए इसने अट्लांटिक ओशियन को पार कर लिया, इसकी चमक इतनी अधिक थी कि धर्ती पर टकराने से पहले ही हजारों जीव आग के गोले को देखकर पूरी तरह अंधे हो चुके थे, ये जीव उस उलका को देख नहीं पा रहे थे, लेकिन वह उसकी भयानक गर्मी को महसूस कर रहे थे, कुछ ही क्षण में ये एस्टेरोइड मैक्सिको की खाड़ी के पास जमीन से टकराता है और लगभग 35,000 डिग्री सेल्सियस की उर्जा वाला एक भयंकर विसफोर्ट होता है, इस टकराव का विसफोर्ट लगभग 10 हाइडरोजन बम के विसफोर्ट के बराबर था विसफोर्ट, इतना शक्तिशाली था कि इसके टकराते ही धर्ती की लाखों टन धातू अंतरिक्ष में चली गई, टकराव वाली जगह पर 180 किलोमीटर चोड़ा और 20 किलोमीटर गहरा गढधा बन गया, विसफोर्ट के कारण इस गद्दी का सारा मेटल और पत्थर आसम में धूल मूल के बड़े बादल में बदल गए, 16 मिनट 40 सेकंड बाद जमीनी टकराव की वजह से धर्ती के अंदर चारों और 11 दशमलव एक तीवरता के भूकम पिये तरंगें उठने लगी, इस वजह से समुद्र में विशालकाय लहरों का निर्मान हुआ, और एक के सुनामी की लहरें चारों तरफ बढ़ने लगी, भूकम पिये तरंगों ने सभी सक्रिये ज्वाला मुखियों को धक्का दिया, जिसके कारण जगह जगह डाइनोसौर का विनाश शुरू हो गया, धर्ती के महा विनाश की प्रक्रिया आरंभ हो चुकी थी, इस भयानक विस् इन जमीनी खतरों से तो बच निकले, लेकिन ये तो महाप्रलय की बस शुरूात मात्र थी, विस्फोट की वजह से जो लाखों टन मेटल पत्थर और धूल अंत्रिक्ष में गया था, वह ग्रैविटी पुल के कारण थी, चालीस मिनिट बाद आग के गोले के रूप में किलो मीटर मोटे थे, जिसकी वजह से धर्ती पर सूरज की रौष्णी का पहुच पाना असंभव हो गया, गर्म हवाओं का तापमान 100 डिग्री से ज्यादा हो जाने के कारण धर्ती पर पेड़ पौधों की लगभग सारी आबादी जल कर खाक हो गई थी, विस्फोट के 90 म किनट बाद धर्ती का तापमान 200 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया, इसकी वजह से जुड डाइनोसौर विस्फोट के इलाके से कोसो मील दूर थे, वे भी इस गर्मी से बच नहीं पाए, इस महा प्रलय से धर्ती की कुल 90 प्रतिशत प्रजाती पूरी तरह खत्म हो गई और जो 10 प्रतिशत जीव धर्ती पर बच गए थे, उनमें से भी सिर्फ वही जीव जिन्दा रह सके, जिनका वजन 30 किलोग्राम से कम था, इसका कारण यह था कि इस महा प्रलय में लाखों की संख्या में जीव मारे जा चुके थे, और पेड़ पौधों की सारी आबादी भ के लिए फाइदे मंद साबित होने वाला था, धर्ती पर डाइनोसौर का अंत एक छोटी प्रजाती के लिए सुनहरा अवसर लेकर आया, और प्रजाती थी, मैनर्स की मैनर्स क्या थे, कैसे बच गए, महा प्रलय से जाने के अंत के बाद इंसान कैसे और कहां से आए, यह ज प्राइब जरूर करें, धन्यवाद